इन और की रावजी बजार पुलीस ने बुदवार रात मोहन कुमार राय निवासी वेलवर्थ डोडा बालापुर में रोड बैंगलूर और अनील सीनहा निवासी वेलवर्थ बैंगलूर के खिलाफ केस दर्च किया है कुलीस के मताबिक मामले में सहायक जिलापकारी कधिकारी मालवा मिल राजियू मुगदल द्वारा लिखी जांच रिपोर्ट पेश की गई है मुगदल ने बताया कि दोनों ने वर्ष 2022-2023 के लिए चेंडर डालकर माईजी छेतर में शराप का ठेका आवांटित करवाया था इसके लिए अनेस्ट्र मनी और बैंक गारेंटी रखी जानकारी के मताबिक आरोपियों ने 7000 रुपे का डिवान ड्राफ बनवाया जिससे हेरा फेरी कर 70 लाक रुपे का बना दिया इसी तरह 47000 की बैंक गारेंटी को 4.70 करोड की बना कर जमा करवा दी मामले में अपसरों ने जाच की ओर दुकान लाइसेंस जारी कर दिया है इस मामले में डिप्टी कमिशनर संजेतिवारी और असिस्टेंट कमिशनर राज नरैंट सोनी की भूमिका की जाच हो रही है हाला कि अप्चरों ने मिली भगत से साफ मना किया है और कहा है कि उन्होंने जाज करवा करें किस दर्च करवाया कि आपका रियरे तंबंडी क्या पॉरा मना करें यह थानौ राउजी बजार में एक्साइज डेपार्टमेंट के रिपोर्ट पे प्रकंड पंजिबत दिखिया गया है उसमें जो समंधित ठेकदार हैं उन लोगों ने जो डीडी दिया था वो कम राशी का था लेकिन उसमें करके उसको उन्होंने ज्यादे राशी का बना दिया था बाद में जो एक्साइज ने जब उसको बैंक पेश किया तो बैंक के मताये कि साब इसमें यह वह इतनी राशी का डिटी इसूई नहीं हुआ है कम राशी का है तो उस पर उन लुगोंने पहले नोटिस व्हें देकर करके और अपने उर्थी जो कारवाई होती हुद किया था उनकी उर से जब कोई जवाब नहीं मिला और जब उन लोगों ने उसमें नेगलेजिंस किया और कोई उसे संपर्ग नहीं किया तो उसके बाद से पूरा प्रक्राव लेकर करके फिर उन लोग कल ठाना राज बजार ग यार वो इकांट अप दिखना पड़ेगा मुझे फर्यादी कौन बने इसमें इस पर फर्यादी जो है वो एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी है तो कोई आधिकारियों के आपकारी विपाग के कुछ एका कुछ आया था नहीं अभी आज मैंने पूरी डाइप चु अपर विपड़ेगी